नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका punjabkesari.com में और मैं हूं आपके साथ राकेश कुमार। उत्तर प्रदेश विधानसभा के शीतकालीन सत्र में अनुपूरक बजट आज का रहा। उत्तर प्रदेश सरकार आज बुधवार को वित्त वर्ष 2023-2024 का पहला अनुपूरक बजट पेश करेगी। जानकारी के मुताबिक ये बजट 42,000 करोड़ रुपए तक का हो सकता है। ये अब तक का सबसे बड़ा अनुपूरक बजट होगा। जो इसका मुख्य फोकस है वो अयोध्या में रहने वाला है। वहीं अयोध्या के साथ साथ औद्योगिक विकास और किसानों पर भी इसमें ध्यान दिया जाएगा। देखिए, इस वित्त वर्ष के पहले 2022 और 2023 का अनुपूरक बजट लगभग 33,500 करोड़ रुपए का था। पिछली बार की अपेक्षा इस बार लगभग 8,500 करोड़ रुपए से अधिक का बजट होने वाला है। आपको बता दें कि इस बार का मुख्य बजट भी अब तक का सबसे बड़ा बजट था। इस बार के बजट का मुख्य केंद्र बिंदु अयोध्या और तीर्थ विकास परिषदों के विकास हो सकता है। 22 जनवरी को अयोध्या में राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा और कार्यक्रम समारोह को देखते हुए इसका भव्य बनाने के लिए इस बजट में तमाम जो प्रावधान है वो किए जाएंगे। 22 जनवरी को होने वाले कार्यक्रम के पहले और बाद में होने वाले कार्यक्रमों पर विशेष फोकस रहने वाला है। अयोध्या के अतिरिक्त इस बजट में सड़कों के निर्माण पर भी विशेष जो फोकस है वो रहने वाला है। दिल्ली से चलकर बलिया पहुंचने वाले लोगों के लिए आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे से उतरने के बाद पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पर चढ़ने के बीच काफ़ी जो ट्रैफिक है वो झेलना पड़ता है। उस बीच और इस कारण दोनों के बीच में लिंक एक्सप्रेसवे बनाने का जो प्रावधान है इस बजट में मिल सकता है। इसके साथ ही फर्रुखाबाद को गंगा एक्सप्रेसवे से जोड़ने का भी प्रस्ताव मिल सकता है। वहीं उत्तर प्रदेश में संचालित 5 एक्सप्रेसवे के किनारे 30 के करीब औद्योगिक गलियारों को बनाने के लिए भी राशि सरकार इस बजट में दे सकती है। इसके साथ ही बच्चों में देने वाले टैबलेट खरीदने के लिए बजट इस अनुपूरक बजट में रहने वाला है। इसके अलावा बात करते हैं दोस्तों कुछ बड़ी योजनाओं पर भी। तो देखिए, जो पहली जो बड़ी जो परियोजना है वो ये है कि अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण के लिए अतिरिक्त जो राशि है वो आवंटित की जाएगी। नंबर 2 पर है अयोध्या में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए जो घोषणाएं हैं वो की जाएगी। और देखिए नंबर 3 पर है नई औद्योगिक नीति की जो घोषणा है वो की जाएगी। चौथे स्थान पर है नए उद्योगों को स्थापित करने के लिए सब्सिडी और अन्य प्रोत्साहन जो राशि है वो दी जाएगी। 5 नंबर पर बुनियादी ढांचे के विकास पर ध्यान केंद्रित किया जाएगा। छठे की अगर बात करें तो देखिए रोजगार के अवसरों को बढ़ाने के लिए जो घोषणा है वो की जाएगी। सातवें की बात करें तो किसानों के कल्याण के लिए नई योजनाएं की जो घोषणा है वो की जाएगी। आठवें की बात कर लेते हैं, देखिए किसानों को कृषि उपकरणों और अन्य जो सहायता प्रदान करने के लिए जो धन है वो आवंटित किए जाएंगे।
दोस्तों, देखा जाए तो योगी सरकार 2024 के आम चुनाव में जीत हासिल करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। इस बजट को किसी भी दृष्टिकोण से देखा जा रहा है। सरकार इस बजट के माध्यम से लोगों को लुभाने और अपने जनाधार को मजबूत करने की कोशिश करेगी। तो कैसी लगी यह तमाम जानकारी हमें कमेंट्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा और फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। देखते रहिए punjab kesari। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।